हेलो स्टूडेंट्स, कैसे आप लोग? उम्मीद करूंगा कि आप लोग बहुत अच्छे हैं। तो मैं गजेंद्र शर्मा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं Adda247 CUET के इस परिवार के अंदर। आज बेसिकली मैं बात करने आया हूं आप सभी से ip university की पूरी Admission process को लेके, इसका जो फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया है वो किस तरीके से है, कब इसके फॉर्म्स स्टार्ट हो गए हैं या नहीं हुए हैं, और उसके अलावा Eligibility क्राइटेरिया क्या है, किस तरीके से आप लोग Admission ले सकते हो, और साथ ही साथ इसकी मार्किंग स्कीम क्या होने वाली है। आप लोगों के जितने भी सवाल हैं उन सभी को इस वीडियो के अंदर दूर करने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, अपने जितने दोस्त हैं फ्रेंड्स हैं सभी को शेयर कर दीजिएगा, जिससे मैक्सिमम लोगों तक इसके बारे में पता लग जाए और इजीली आप लोग इसके अंदर Admission ले पाए। तो चलिए शुरू करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फिर भी अगर आप लोगों के कोई डाउट्स रहते हैं तो कमेंट सेक्शन के अंदर लिख के जाइएगा, जिससे सारी चीजें पता लग जाए। तो चलिए शुरू करते हैं, जानने की कोशिश करते हैं। तो बेटा बेसिकली अगर हम लोग GGS IP University की बात करते हैं तो इसकी फुल फॉर्म है गुरु गोविंद सिंह इंद्रप्रस्था यूनिवर्सिटी, जो आप लोगों की दिल्ली के अंदर लोकेटेड है। दिल्ली यूनिवर्सिटी की जब बात करते हैं तो उसके अलावा अगर हम लोग सेकंड यूनिवर्सिटी की बात करते हैं जो काफी फेमस है, वो दिल्ली के अंदर जो लोकेटेड है वो है आप लोगों का IP University. IP University का खुद का एक एग्जाम होता है जिसको आप लोग बोलते हो ipu cet, उसके फॉर्म फिलिंग की प्रक्रिया है वो आप सभी की स्टार्ट कर दी गई है। फर्स्ट फेब से लेकर थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अब यहां पे अगर आप लोग यूजी के लिए जा रहे हो तो बेटा इनके कुछ Courses हैं जो फेमस हैं। अगर यूजी के लिए जा रहे हो तो कौन-कौन से हैं, चलिए मैं आप लोगों को बता देता हूं। जैसे बीबीए है, बीकॉम ऑनर्स है, इकोनॉमिक्स ऑनर्स है, बीसीए है, इंग्लिश ऑनर्स है, होटल मैनेजमेंट अगर आप लोग करना चाहते हो बैचलर्स उसके अंदर, और बीजेएमसी। तो ये कुछ इसके फेमस Courses हैं। इसके अलावा बहुत सारे और Courses हैं जो इन्होंने इस साल स्टार्ट किए हैं, जैसे बीएससी के Courses हैं उनको भी इन्होंने स्टार्ट किया है, तो आप लोग उसके अंदर भी Admission ले सकते हो। अब इसके अंदर किस तरीके से आप लोग Admission ले सकते हो तो उसकी बात करें तो बेसिकली आप लोग चार तरीके से इसके अंदर Admission ले सकते हो। पहला तरीका है, देखो ये चारों तरीके हैं, यहां पे यूजी और पीजी के जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन सभी के लिए एप्लीकेबल है। अब इसमें से कुछ तरीके पीजी के लिए ही हैं और कुछ तरीके हैं वो सबके लिए होने वाले हैं। तो चलिए कौन कौन से हैं सबसे पहले बात कर लेते हैं। तो पहला जो तरीका है वो है इनका खुद का जो मेन एग्जाम होता है वो है ipu cet, जो इनकी मेन प्रायोरिटी होती है। ये लोग बोलते हैं कि भैया इसके थ्रू हम लोग ज्यादा एडमिशंस लेंगे, अगर फिर भी Seats हमारी रह जाती है खाली तो सीयूटी के एग्जाम के थ्रू हम लोग उसको फुल कर लेंगे। ये इनका पहला तरीका है। दूसरे की अगर हम लोग बात करते हैं वो है एनएलटी बेस्ड, यानी कि नेशनल लेवल अगर आप लोगों ने कोई एग्जाम दिया है तो उसके बेस पे भी आप लोग इसके अंदर Admission ले सकते हो। जैसे अगर जेईई मेंस आपने दिया है तो बीटेक के अंदर Admission ले सकते हो। उसके अलावा अगर क्लैट दिया है तो आप लोग बीए एलएलबी, बीबीए एलएलबी यानी कि एलएलबी से रिलेटेड Courses के अंदर Admission ले सकते हो। उसके अलावा अगर नीट दिया है तो एमबीबीएस और उसके अलावा नर्सिंग से रिलेटेड जितने भी Courses हैं उसके अंदर Admission ले सकते हो। ये इनका कहना है। थर्ड जो तरीका होता है वो होता है मेरिट बेस्ड। और बेसिकली, बेसिकली अगर हम लोग बात करते हैं मेरिट बेस्ड की तो ये आप लोगों के वीकेंड Courses होते हैं जो पीजी के स्टूडेंट्स हैं, यानी कि जो हमारे यहां से, मतलब हमारे यहां से नहीं, मतलब इस यूनिवर्सिटी से क्या कर रहे हैं, मास्टर्स कर रहे हैं, उनके लिए एप्लीकेबल है। और फोर्थ जो तरीका है वो सीयूटी एंट्रेंस के थ्रू, जैसा आप लोगों को यहां पे बताया था। तो सीयूटी अगर आपने यूजी दिया है तो यूजी Courses के अंदर Admission ले सकते हैं, अगर पीजी आपने दिया है तो पीजी Courses के अंदर आप लोग Admission ले सकते हैं।
तो बेसिकली क्या हुआ, ये चार तरीके हुए आप सभी के इनके अंदर एडमिशन लेने के। अब यहां पे डेट्स की बात कर लेते हैं, कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट डेट्स हैं। तो चलिए डेट्स की बात करते हैं। तो बेटा देखो, अगर आप लोग देना चाहते हो क्या, इनका खुद का जो एग्जाम है सीईटी, उसके थ्रू अगर आप लोग एडमिशन लेना चाहते हो तो देखिए क्या है स्टार्टिंग डेट आप लोगों की क्या है, फर्स्ट फेब 2024 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2024 तक आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। रजिस्ट्रेशन की जो फीस है वो पंद्रह सौ रुपए है और इसका जो एग्जाम होने वाला है ट्वेंटी सेवेंथ अप्रैल से लेके फोर्टीन्थ मई 2024 के बीच में आप लोगों के एग्जाम्स होने वाले हैं। सेकंड जो है वो है एनएलटी। एनएलटी यानी कि नेशनल लेवल आप लोगों ने अगर टेस्ट दिया है तो उसके थ्रू अगर आप लोग एडमिशन लेना चाहते हो तो फर्स्ट फेब 2024 से लेके थर्टी थर्टीथ अप्रैल 2024 तक आप लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। यानी कि आप लोगों को अप्लाई तो करना पड़ेगा यहाँ पे। अगर आप लोग जैसे कौन-कौन से नेशनल लेवल एग्जाम्स हुए, क्लैट हुआ, कैट हुआ, जेई हुआ, सीयूटी हुआ और इसके अलावा नीट हुआ, तो ये ना अगर एग्जाम आप लोगों ने दिए हैं तो उसके थ्रू भी आप लोग इसके अंदर एडमिशन की प्रोसेस कर सकते हो। अब सबसे बड़ी बात क्या है, एनएलटी है, इसके लिए भी आप लोगों की पंद्रह सौ रुपए की फीस लगने वाली है। अब अगर आगे हम लोग जाते हैं तो बेटा यहां पे मैं आप लोगों को एक बार इसके लिए थोड़ा सा मैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर ले आता हूं, जहां से आप लोग ब्रोशर्स को डाउनलोड कर पाएंगे और इजीली इसके अंदर समझ पाएंगे। जैसे अगर आप लोग मान लीजिए एडमिशन लेना चाहते हो गुरु गोबिंद सिंह इंद्रप्रस्थ यूनिवर्सिटी के अंदर, आप लोगों को पता है नैक ए प्लस प्लस ग्रेड इसको दिया गया है। तो यहां पे देखिए एडमिशन ब्रोशर्स है आप लोगों के लिए, यूजी के लिए है, पीजी के लिए है और पीएचडी है, लेकिन हमें तो जरूरत है यूजी और पीजी के लिए, तो यूजी के लिए यूजी पे क्लिक करेंगे, पीजी के लिए पीजी पे क्लिक करेंगे। अब आपके सामने ये खुल जाएंगे। खुलने के बाद में देखो जैसे मेन जो मैं आप सभी के लिए जो जरूरी है उसकी बात यहां पे कर लेता हूं, जैसे कि आप लोगों के एग्जाम सेंटर्स कहां कहां है उसकी बात हो गई है। इसके अलावा यहां पे आप लोगों को देखो स्कीम क्या है टेस्ट की, जैसे आप सभी को पता है यहां पे आप लोगों के 100 क्वेश्चंस आने वाले हैं। इसके अंदर क्या आने वाले हैं बेटा, 100 क्वेश्चंस आने वाले हैं। और सबसे बड़ी बात क्या है कि यहां पे आप लोगों के चार ऑप्शंस उसके लिए दिए जाने वाले हैं। ठीक है बेटा, यहां पे आप लोगों के जो मार्क्स हैं वो सारे लोग कैरी कर रहे हैं, नेगेटिव मार्क्स और इनकरेक्ट होने पर भी आप लोगों के जो है ना वन मार्क्स आप लोगों का कटेगा। ठीक है बेटा, अब यहां पे सबसे बड़ी बात क्या है कि ये एग्जाम की ड्यूरेशन क्या आने वाली है, तो दो घंटे दो घंटे तीस मिनट की आप लोगों की पूरी ड्यूरेशन होने वाली है। पूरा टेस्ट जो है वो चार सौ मार्क्स का होने वाला है। और इसका टेस्ट की अगर मैं मीडियम की बात करूं तो इंग्लिश होने वाली है, सिर्फ एक कोर्स है बीएड को जिसके अंदर आप लोगों का इंग्लिश और हिंदी यानी कि बाइलिंगुअल आने वाला है। अदर जितने भी टेस्ट होंगे वो सारे के सारे किसमें आने वाले हैं, इंग्लिश के अंदर आने वाले हैं। ठीक है बेटा, समझ में आया बेटा। अब यहां पे देखो क्या लिखा हुआ है, यहां पे लिखा हुआ है for those who are unable to appear in the test on the scheduled date for any reason, resit will not be held by the university under any circumstances, no refund of fee is permissible, यानी कि फी का कोई भी वो नहीं होगा वापस। अब यहां पे देखो national table, national level test है, उसके बेस्ड पे भी आप लोग इसके अंदर एडमिशन ले सकते हो। अब यहां पे सारी चीज आप सभी के लिए दे रखी है, तो आप लोग इसको देख सकते हो बेटा, और देख के इजीली इसको क्या कर सकते हो, समझ सकते हो। जैसे यहां पे और भी बहुत सारी चीजें दे रखी हैं। देखो कि आप लोगों का सिलेबस क्या रहने वाला है, किस तरीके से सारी चीजें होने वाली है। जैसे देखिए यहाँ पे अगर आप लोग जाते हो तो देखो क्या है, अगर ग्रेजुएशन प्रोग्राम है आप लोगों का नॉन इंजीनियरिंग है यानी कि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट यानी सीईटी के लिए, तो अगर आप लोग बीसीए कर रहे हो तो आप लोगों का ये आने वाला है। अगर आप लोग बीएससी योगा के अंदर जाने वाले हो तो ये आने वाला है। मतलब सारा आप सभी का इसके अंदर आने वाला है कि भैया कितना परसेंट आप लोगों का आएगा, कितना क्या होने वाला है, वो सारी चीजें आप सभी को यहाँ पे दे रखी है। तो आप लोग जाएंगे और इसको कंप्लीट देख लेंगे और इजीली क्या कर पाएंगे, चीजों को कनेक्ट कर पाएंगे। अब यहां पे मैं आ जाता हूं वापस हमारी जो चीजें हैं जिनको मैं आपको बता रहा था। तो यहां पे अगर आगे जाते हो तो आप लोगों का देखो एडमिशन कैसे होने वाला है कि सबसे पहले अगर मैं बात करूं बेसिकली जो इनका ipu cet exam होता है उसकी बात कर रहा हूं पहले मैं, तो इनका आप लोगों का एप्लीकेशन फॉर्म भरना है, फिर एडमिट कार्ड आएंगे, आपको एंट्रेंस टेस्ट देना है, फिर रिजल्ट आएगा, उसके बाद में आप लोगों की ऑनलाइन Counselling है वो स्टार्ट हो जाएगी, फिर आप लोगों को कॉलेज सिलेक्शन करना है। तो ये सारी प्रोसेस आप सभी की होने वाली है जो बेसिकली आप लोगों के जो इनका खुद का पोर्टल है उसके ऊपर ही होने वाली है। अगर आगे हम लोग जाते हैं तो यहां पे देखो ipu cet जो एग्जाम है उसकी बात हम लोग कर लेते हैं कि पेपर टाइमिंग कितना होने वाला है। तो दो घंटे तीस मिनट आप लोगों का पेपर टाइमिंग होने वाला है। मार्किंग स्कीम की बात करें तो प्लस फोर आप लोगों को करेक्ट आंसर के लिए मिलेगा, माइनस वन आप लोगों को रॉन्ग आंसर के लिए मिलेगा। हंड्रेड क्वेश्चंस आप सभी के होने वाले हैं और आप लोगों का एक क्वेश्चन है चार मार्क्स का, यानी कि फोर हंड्रेड मार्क्स का पूरा पेपर होगा। मीडियम की बात करते हैं तो इंग्लिश मीडियम में आप लोगों का पूरा पेपर आने वाला है। सिर्फ बीएड जो है उसके अंदर आप लोगों का बाइलिंगुअल आएगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश के अंदर आप लोगों को चीजें देखने को मिलेंगी। तो ये सारी चीजें हैं आप सभी के लिए जिनको आप लोग कर सकते हो। इसको और देखना चाहते हो तो बेटा देखो यहां पे सारी डिटेल्स आप लोगों के लिए लिखा हुआ है। देखो ये रहा बीएससी आप लोगों को देखो ये ये रहा किस किस के थ्रू है। देखो यहां पे एडमिशन थ्रू सीईटी और सीयूटी है। अब यहां पे देखो क्या लिखा हुआ है, देखो पढ़िए ढंग से पढ़िएगा, देखो क्या लिखा हुआ है। बोला sir based class twelfth with physics chemistry math biology agricultural science vocational science subjects. अब यहां पे एडमिशन क्राइटेरिया क्या है, the admission is carried out by the following the entrance exam through CUET and CET और राउंड ऑफ Counselling. अब ये देखो आप लोगों को बेसिकली उन्होंने बता दिया है कि किसके थ्रू आप लोगों का एडमिशन हो सकता है उसके अंदर। देखो अब यहां पे आप लोग जाते हो बैचलर्स ऑफ डिजाइन में जाते हो तो एनएलटी सीईटी और सीयूटी के थ्रू आप लोग एडमिशन ले सकते हो। ठीक है बेटा। अब यहां पे और भी चीजें दे रखी हैं, देखो ये रहा, आपने अगर इनके अलावा भी कोई चीज है तो वो देखो यहां पे अब देखो सेंट्रल लेवल कॉमन सीयूटी दे रखा है या जेई मेंस आपने दे रखा है। अब एनएलटी का मतलब पता क्या होता है, जो नेशनल लेवल टेस्ट अगर आप लोगों ने दे रखा है सीयूटी सीईटी के अलावा, जैसे नीट हुआ, जेई हुआ, क्लैट हुआ, ये सारे के सारे क्या होता है एनएलटी एग्जाम्स आप सभी के कहलाते हैं। ठीक है बेटा, तो इसको थोड़ा सा आप लोग देख लेंगे। अगर हम लोग यहां पे आते हैं तो क्या हुआ बेटा, इसको थोड़ा सा और डाउन करता हूं मैं तो आप सभी को और चीजें भी समझ में आने लग जाएगी। देखो यहां पे देखो ये रहा, देखो NLT NEET UG 2024 bachelors of dental surgery में अगर आप जाना चाहते हो बीडीएस में, तो देखो ये क्या लिखा हुआ है, यहां पे लिखा हुआ है the admission shall be granted through the common counselling held by the ministry of health and family welfare, government of India directed general of health services as per the eligibility conditions Specified by them. अब यहां पे एडमिशन क्राइटेरिया क्या है? All candidate must appear in the national eligibility cum entrance test under under grade of 2024, ये आप लोगों का and qualified to be consider for the admission. तो ये आप लोगों का सारी चीजें हैं, तो इनको थोड़ा सा आप लोगों को समझने की जरूरत है। ये बेसिकली इन्होंने बता दिया कि किस किस के अंदर किसके थ्रू एडमिशन होगा, तो ये आप लोगों को देख लेना है, ठीक है बेटा। अब इसके अलावा यहां पे अगर आप लोग आते हो तो इन्होंने देखो वो भी दे रखा है कि कोड क्या है, सब्जेक्ट वन कौन सा होना चाहिए, जैसे अब सीयूटी के थ्रू है तो वो कौन सा होगा, किस तरीके से होगा, ये आप लोगों को सारी चीजें यहाँ पे समझ लेनी है। तो ये आप लोगों के सामने है। अब इनको थोड़ा सा और स्क्रॉल डाउन करते हैं, नीचे की तरफ आप लोग डालते जाते हो तो यहाँ पे और भी सारी चीजें आप सभी के लिए हैं। तो मैंने आप सभी को ऑलमोस्ट सारी चीजें समझा दी हैं बेसिकली कि आप लोग किस तरीके से इसके अंदर एडमिशन ले सकते हो। सबसे बड़ी बात है कि भैया यहां पे बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो सीयूटी के थ्रू भी एग्जाम देने वाले हैं, सीयूटी के थ्रू एडमिशन लेने वाले हैं ip university में, तो उनके लिए सबसे बेस्ट मौका है अभी हमारे साथ जुड़ने का, तैयारी जबरदस्त तरीके से करने का, क्योंकि वन स्टॉप सोल्यूशन की मैं बात यहां पे करता हूं। क्योंकि यार देखो एडमिशन चाहिए और एडमिशन के लिए कंपटीशन ज्यादा है, कंपटीशन ज्यादा है तो हमें आगे निकलना पड़ेगा। तो उसके लिए आप लोग हमारे साथ जुड़ सकते हो, अपनी तैयारी जबरदस्त तरीके से कर सकते हो यूजिंग द कोड Y485। इस Y485 कोड को लगा के आप लोग मैक्सिमम डिस्काउंट पा सकते हो और हमारे साथ कनेक्ट कर सकते हो। आप अपने भाई के साथ जुड़ के अपनी तैयारी जबरदस्त तरीके से कर सकते हो। तो चलिए जानने की कोशिश करते हैं कि सर यहां पे आप लोग किस तरीके से अवेल कर सकते हो इस ऑफर को। तो सबसे पहले आपको अड्डा 24/7 पे जाना है बेटा जी, और यहां पे जाओगे तो पहले लिंक पे क्लिक करना है, ऑल Courses पे जाना है। ऑल Courses पे जाने के बाद में आपको यूजी एंड पीजी पे जाना है, आपको यूजी पे जाना है, और यूजी पे देखो यूजी पे है तो यूजी पे, पीजी के हैं तो पीजी के हैं, क्लैट वाले हैं तो लॉ पे जाएंगे। सब लोग मतलब सारे टेस्टेज की तैयारी कराई जाती है। तो यहाँ पे देखो सीयूईटी का साइंस कॉमर्स आर्ट्स जिस भी स्ट्रीम के उस पर चल जाइए, आर्ट्स के हैं तो आर्ट्स पे गए। यहाँ पे देखो लेटेस्ट बैचेस आप सभी के लिए हैं, तो महापैक में भी जा सकते हैं और लेटेस्ट बैचेस के अंदर भी। तो लेटेस्ट बैच में आपको जाना है तो इस पे जाइएगा, बाय नाउ पे जाना है और यहां पे कूपन कोड लगाना है। क्या है बेटा, आपको मैंने अभी बताया Y485, Y485 जैसे ही बेटा जी आप लगाएंगे तो आप सभी को मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड Y485। इसमें आप लोगों को लाइव क्लासेस मिल रही है, रिकॉर्डेड एक पूरा का पूरा बैच आपको दिया जा रहा है, टेस्ट सीरीज आप सभी को दी जा रही है, यानी कि हर एक वो चीज जो तेरे सिलेक्शन के लिए रिक्वायर्ड है बेटा, वो सारी चीजें इसके अंदर आप सभी को प्रोवाइड की जा रही हैं। तो आप जाइए, जाके इसका फायदा उठाइए और आज ही अपनी तैयारी जबरदस्त तरीके से कर लीजिए कि सर मैं जो आईपी के अंदर जाना चाहता हूं वो धमाकेदार तरीके से जाऊं। Thank you so much and bye bye to all. फिर भी अगर कोई डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन के अंदर लिख दीजिएगा, मैं आप सभी के डाउट्स को दूर कर दूंगा। Thank you and bye bye to all.